नमस्कार, मैं हूं अहमद। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top seven best five G smartphones की, जो कि आप खरीद सकते हैं under 12000 रुपीज़ की प्राइस में इस महीने। दोस्तों अब काफ़ी सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं 10 से बारह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, तो अगर आपका बजट यही है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, इसीलिए बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि जिन भी स्मार्टफोन की हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में, इन सभी के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, वहां पर जाके आप इनकी करंट प्राइसिंग और ऑफर को चेक कर सकते हैं। और हाँ, यहाँ पर हम रैंकिंग करने वाले हैं नंबर सेवन टू नंबर वन। हालांकि आपकी रैंकिंग थोड़ी सी अलग हो सकती है, लेकिन इस रैंकिंग से आप थोड़ा सा आइडिया ज़रूर ले सकते हैं कि आपको कौन से फ़ोन की तरफ जाना चाहिए। चलिए ज़्यादा टाइम खराब नहीं करते हैं, सीधा स्टार्ट करते हैं नंबर सेवन के साथ। और नंबर सेवन पे आ रहा है दोस्तों मोटोरोला का latest launch Moto G thirty four five G की मैं बात कर रहा हूँ, जिसका प्राइसिंग आता है दोस्तों दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। और इस फोन का की हाईलाइट फीचर है, इस फोन में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव चिपसेट। यहाँ पर हमें परफॉर्मेंस प्राइस के हिसाब से सच में काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ इसके अलावा बाकी फ़ोन की, तो वो टिपिकल मोटोरोला स्टाइल है दोस्तों। डिज़ाइन आप देख सकते हैं रियर साइड का लेदर फिनिश के साथ आपको देखने को मिलने वाला है। फ्रंट साइड में एक पंच आउट डिस्प्ले दिया गया है, जहां पे आपको एच डी प्लस का रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा वन ट्वेंटी एट के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में। यहाँ पर एक I P S panel का यूज़ किया गया है। अगर हम बात कर रहे हैं कैमरा की, तो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, स्टॉक यूआई के साथ में काम करता है। हालांकि कुछ ब्लोटवेयर जरूर यहाँ पर मोटोरोला ने देना स्टार्ट कर दिया है। और हाँ, यहाँ पर हमें स्टीरियो स्पीकर भी देखने को मिल जाते हैं। तो ठीक फोन है दोस्तों, प्राइस के हिसाब से डेफिनेटली आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। आज के लिस्ट में ये आ रहा है नंबर सेवन की पोजीशन पर। नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं दोस्तों, तो ये आता है रेडमी की तरफ से, ये भी लेटेस्ट लॉन्च है। मैं बात कर रहा हूँ Redmi thirteen C five G की। इसका प्राइसिंग भी दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। यहाँ पर हमें एक हज़ार रुपये का बैंक ऑफर मिल जाता है, तो डबल नाइन डबल नाइन आपको इफेक्टिव प्राइस मिल जाएगा इस डिवाइस का। और ये भी दोस्तों एक डिसेंट फोन है इस प्राइस रेंज में। सबसे पहले आपको बता दें MediaTek Dimensity sixty one hundred plus chipset के साथ में काम करता है, जो कि नो डाउट एक अच्छा चिपसेट है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। दोस्तों काफ़ी सारे फोन्स में हम इसे ऑलरेडी टेस्ट कर चुके हैं, करीब चार लाख से ऊपर के आपको बेंचमार्क स्कोर दे देता है। जनरल टास्क में तो दोस्तों ये चिपसेट अच्छा है ही, इनफैक्ट यहाँ पर आप हैवी गेमिंग भी कर सकते हैं, इसको भी हमने टेस्ट किया है, तो परफॉर्मेंस में आपको यहाँ पे भी इश्यूज देखने को नहीं मिलने वाले। अगर मैं बात कर रहा हूँ इसके अलावा दोस्तों फोन के डिज़ाइन की, तो वो आप देख सकते हैं फ्रंट साइड से ठीक ठाक डिज़ाइन है, मतलब बहुत ज़्यादा मॉडर्न नहीं है, क्योंकि वाटर ड्रॉप नॉच आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। H D plus I P S panel के साथ में आता है। जी हाँ, यहाँ पर भी हमें सेवन ट्वेंटी पिक्सल्स वाला ही डिस्प्ले देखने को मिलता है, लेकिन हाँ ये आपको नाइन्टी एट्स के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में देखने को मिल रहा है। कैमरा ठीक है दोस्तों, फिफ्टी मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी यहाँ पे दिया गया है, एटीन वोट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में। चार्जर आपको इनबॉक्स टेन वोट का ही देखने को मिलता है। स्पीकर वगैरह ठीक हैं। तो हाँ दोस्तों, लगभग दस हज़ार रुपये प्राइस के हिसाब से ये भी अच्छा ऑप्शन है, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। आज के लिस्ट में ये आ रहा है नंबर सिक्स की पोजीशन पर। नंबर फाइव की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है सैमसंग की तरफ से। Samsung Galaxy M fourteen five G या फिर एफ फोर्टीन फाइव जी की मैं बात कर रहा हूँ। करीब ग्यारह हज़ार रुपये आपको इसका भी प्राइस देखने को मिल जाता है। कई बार सेल में ये दस हज़ार रुपये से भी नीचे की प्राइस में मिल जाता है, तो आप चेक कर लीजिएगा। सबसे पहले तो ये आपको सैमसंग की तरफ से मिलता है, तो सबसे अफोर्डेबल 5G smartphone हो जाता है। ट्वेल्व बैंड का सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एक्सिनोस के थर्टीन थर्टी चिपसेट के साथ में काम करता है। बहुत समय तक हमने इस चिपसेट को टेस्ट किया है दोस्तों, और परफॉर्मेंस में ऐसे कोई भी इशूज आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलते हैं। यहाँ पर भी करीब चार लाख से ऊपर के बेंचमार्क स्कोर दिए जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको कैमरा अच्छा देखने को मिलता है, फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है और ये मैं कहूँगा कि दोनों ही फ़ोन्स के कंपैरिजन में थोड़ा सा बेटर परफॉर्म करता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको छः हज़ार एम एच का बैटरी भी देखने को मिल रहा है। हालांकि डिज़ाइन बहुत अच्छा नहीं है रियर साइड से भी, फ्रंट साइड में भी एक वाटर ड्रॉप नॉच पे दिया गया है, लेकिन इसका जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो थोड़ा सा और ज़्यादा बेहतर है और ये आपको फुल एच डी प्लस के रेजोल्यूशन के साथ में देखने को मिलेगा, जहाँ पे नाइन्टी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो हाँ, कुछ चीज़ें अच्छी हैं दोस्तों फ़ोन की, कुछ चीज़ें ख़राब हैं, लेकिन हाँ सैमसंग के हिसाब से लगभग दस हज़ार रुपये प्राइस में अगर आपको मिल रहा है तो डेफिनेटली आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। और हाँ, यहाँ पर आपको सैमसंग का नॉक सिक्योरिटी भी देखने को मिल जाता है, सिक्योर फोल्डर भी देखने को मिल जाता है, तो ये थोड़े से और एड ऑन फीचर हो जाते हैं। तो हाँ, अच्छा फ़ोन है, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं दोस्तों। ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर फाइव की पोजीशन पर। नंबर फोर पे है दोस्तों एक इंडियन ब्रांड, जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ लावा, Lava Storm 5G दोस्तों, जो कि लेटेस्ट लॉन्च हुआ है। बारह हज़ार पाँच सौ रुपये इसका प्राइस आपको मिलता है। कई बार बैंक ऑफर मिल जाता है तो बारह हज़ार रुपये की प्राइस में आप इसे ले सकते हैं। और यह फ़ोन दोस्तों काफ़ी सारी चीज़ों में बहुत ही कमाल का ऑप्शन बन जाता है। सबसे पहले फ़ोन का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, प्रीमियम फील आपको देखने को मिल जाता है इस फ़ोन में। फ्रंट साइड में भी एक पंच होल डिस्प्ले दिया गया है दोस्तों, six point seven eight inches का स्क्रीन साइज है, मतलब स्क्रीन साइज भी बड़ा है। फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन दिया गया है, डिस्प्ले क्वालिटी भी अच्छा है और एक बड़ा सा डिस्प्ले भी है। इसके अलावा MediaTek Dimensity six zero eight zero chipset के साथ में काम करता है, तो परफॉर्मेंस भी ऐसे कोई भी इशू देखने को नहीं मिलने वाले। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दिया गया है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड सेंसर भी है, जो कि काफ़ी सारे फ़ोन मिस कर देते हैं। तो कैमरे का परफॉर्मेंस ठीक होता है लावा के फ़ोन का, लेकिन हाँ यहाँ पर आपको अल्ट्रावाइड सेंसर भी देखने को मिल जाता है। बाकी फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, स्पीकर वगैरह ठीक है। तो हाँ, आप इस फोन को कंसिडर कर सकते हैं, लावा की तरफ से अच्छा ऑप्शन है। और इसलिए दोस्तों ये आ रहा है हमारे लिस्ट में नंबर फोर की पोजीशन पर। नंबर थ्री पे है दोस्तों इन्फिनिक्स की तरफ से Infinix Hot 30 5G की बात कर रहा हूँ। करीब बारह हज़ार रुपये का प्राइस आपको देखने को मिलने वाला है और यह फ़ोन हमें देखने को मिलता है दोस्तों MediaTek Dimensity six zero two zero chipset के साथ में। ठीक परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, लेकिन हाँ जो बाकी सारी चीज़ें हैं उसमें ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा आगे निकल जाता है दोस्तों। जैसे कि सबसे पहले डिज़ाइन आप देख सकते हैं, काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन है और इसका जो ऑरेंज कलर है ये आपको लेदर फिनिश के साथ में भी देखने को मिल जाता है। फ्रंट साइड में भी एक पंचोल डिस्प्ले आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों, जहाँ पे फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन दिया गया है और यहाँ पर हमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ कैमरा की तो फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है। यहाँ पर दोस्तों हमें छः हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलता है, एटीन वोल्ट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है, स्पीकर्स वगैरह अच्छे हैं दोस्तों। और हाँ, इस फोन के साथ में हमारा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी अच्छा रहा है दोस्तों, इंटरनेट पे रिव्यूज़ भी अच्छे हैं, तो डेफिनेटली दोस्तों ये एक अच्छा ऑप्शन बन जाता है इस प्राइस रेंज में, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। आज की लिस्ट में ये आ रहा है नंबर थ्री की पोजीशन पर। और फाइनली दोस्तों नंबर टू और नंबर वन, यहाँ पर थोड़ा सा कई बार हमने देखा है कमेंट सेक्शन में डिबेट होता है कि नंबर टू पे कौन सा होना चाहिए, नंबर वन पे कौन सा होना चाहिए। खैर हमारी लिस्ट में दोस्तों नंबर टू पे आ रहा है रेडमी की तरफ से, Redmi 12 5G की मैं बात कर रहा हूँ। करीब बारह हज़ार रुपये इसका प्राइस होता है दोस्तों, और ये हर मामले में आप कह सकते हैं कि लगभग परफेक्ट फ़ोन है। जैसे कि सबसे पहले स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन के साथ में, तो रियर डिज़ाइन आप देख सकते हैं बहुत ही डिसेंट डिज़ाइन है। यहाँ पर हमें रियर साइड से भी ग्लास बिल्ड देखने को मिल जाता है। फ्रंट की बात कर रहे हैं दोस्तों तो एक पंचोल डिस्प्ले दिया गया है, सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचेस का स्क्रीन साइज है, फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन आपको देखने को मिलेगा, डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा है दोस्तों, नाइन्टी एट्स का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी यहाँ पे दिया गया है।
परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं तो स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 2 चिपसेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। No doubt one of the best chipset आपको देखने को मिलता है इस प्राइस रेंज में। परफॉर्मेंस से भी आपको कोई भी इश्यूज देखने को नहीं मिलने वाले। इनफैक्ट अगर मैं बात कर रहा हूँ कैमरा की तो इस फोन का कैमरा भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर यहाँ पे दिया गया है और कुछ इमेजेस आप खैर यहाँ पर देख सकते हैं। हमने इस फोन के कैमरे को अच्छे से टेस्ट भी किया है। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी है, एटीन वोल्ट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। स्पीकर्स वगैरह ठीक हैं, हालांकि स्टीरियो स्पीकर्स नहीं हैं, फिर भी साउंड क्वालिटी आपको अच्छा सुनने को मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट सेंसर वगैरह अच्छे से काम कर लेता है। एम आई यू आई 14 पे ये बेस है और इस फोन को दोस्तों हम अभी भी यूज़ कर रहे हैं, तो अभी तक भी कोई भी इशूज़ हमको देखने को नहीं मिलते हैं। तो डेफिनेटली दोस्तों one of the best phone है। आज के लिस्ट में आता है नंबर 2 की पोजीशन पर। तो अब नंबर 1 की पोजीशन पे दोस्तों कौन सा फोन आता है? तो हाँ दोस्तों, इस बार भी आता है नंबर 1 पर रियलमी की तरफ से Realme Narzo 60x 5G। करीब बारह हज़ार रुपये इसका भी प्राइस आपको मिल जाता है। कई बार सेल में ग्यारह हज़ार, साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये की प्राइस में भी आपने देखा होगा। यह फ़ोन दोस्तों one of the best option क्यों बन जाता है? सबसे पहले तो फ़ोन का डिज़ाइन यहाँ पर आप देख सकते हैं। हालांकि ग्लास बिल्ड नहीं है, लेकिन फ़ोन हाथ में दोस्तों अच्छा लगता है, प्रीमियम फ़ोन लगता है। और इसका जो कैमरा कटआउट है ना, ये भी थोड़ा सा डिफरेंट है Redmi 12 5G के कंपेरिजन में। फ्रंट की बात कर रहे हैं दोस्तों तो यहाँ पर भी एक आईपीएस पैनल दिया गया है। फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन आपको देखने को मिल जाता है पंच होल डिस्प्ले के साथ में, लेकिन यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट दिया गया है, जबकि Redmi 12 5G में आपको नाइन्टी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट दिया गया था। इसके अलावा परफॉर्मेंस की बात की जाए तो MediaTek Dimensity sixty one hundred plus chipset के साथ में ये भी आपको देखने को मिलने वाला है और ये भी दोस्तों एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आपको दे देगा। करीब 4 लाख से ऊपर के आपको बेंचमार्क स्कोर देखने को मिल जाते हैं। हालांकि अगर हम स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 2 से इसको कंपेयर करेंगे तो 19-20 का डिफरेंस आपको मिलेगा। जी हाँ, स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 2 थोड़ा सा बेहतर है, लेकिन ये चिपसेट दोस्तों कम नहीं है। यहाँ पर भी हमें परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिला। वैसे इनका कंपैरिजन हमने ऑलरेडी किया है दोस्तों इन दोनों ही फोन्स का। अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो हाँ, परफॉर्मेंस में भी ये फ़ोन पीछे नहीं है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर भी 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, यहाँ पर भी आप कुछ इमेजेस देख सकते हैं। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी आपको देखने को मिलता है, 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट हमको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। स्पीकर्स भी अच्छे हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको Realme UI 4.0 version के साथ में एंड्रॉइड 13 देखने को मिलने वाला है। ओवरऑल दोस्तों एक बहुत ही कमाल का ऑप्शन है इस प्राइस रेंज में। और हाँ, ये Redmi 12 5G से करीब पाँच सौ रुपये सस्ता भी आपको मिलता है। तो हाँ दोस्तों, आज की लिस्ट में भी आता है Realme Narzo 60x 5G number 1 की पोजीशन पर। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये थे top 7 best smartphones, top 7 best 5G smartphones जो कि आप खरीद सकते हैं under 12000 रुपीज़ की प्राइस में इस महीने। और मतलब 7 फ़ोन आपको बता दिए दोस्तों, और सभी अच्छे फ़ोन्स हैं। आप अपने हिसाब से रैंकिंग को सेट कर सकते हैं, जो फ़ोन आपको ज़्यादा पसंद हो। आप चाहें तो नीचे हमें कमेंट सेक्शन में रैंकिंग बता सकते हैं। तो बस दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसी और वीडियो देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहे। आज के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।